नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak.
नमस्ते जी, मैं बउआ, रणतंत्र में वेलकम. और एक पर्टिकुलर वजह अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मैं इंडिया साउथ अफ्रीका सीरीज में रोहित शर्मा, विराट कोहली और बुमराह के न होने के बावजूद एक्साइटेड क्यों हूं, तो मेरा जवाब होगा डी के भैया, Dinesh Karthik.
टीवी के कई क्रिकेट एक्सपर्ट उनको गुजरा हुआ कल बता रहे थे, पार्ट टाइम क्रिकेटर और फुल टाइम कमेंटेटर बता रहे थे। एक दो ब्रॉडकास्टर्स ने तो उनको रिटायर ही घोषित कर दिया था। लेकिन जिस तरह से Dinesh Karthik ने अपने खेल पर काम किया है, सैंतीस साल का होने के बावजूद खुद को फिट रखा है और बाकायदा वही भूमिका निभाई है जो cricket में सबसे टफ मानी जाती है, यानी फिनिशर की।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
भैया मैं झूठ क्यों बोलूं, मैं तो फैन हो गया हूं उनका। बल्कि कल उनकी पारी विनिंग पारी भी साबित हो सकती थी अगर हेनरी क्लासेन ने क्लासिक पारी न खेल दी होती तो। एक काम करते हैं, शुरू से शुरू करते हैं।
Rishabh Pant तो भैया वैसे तो धोनी के फैन हैं, लेकिन टॉस के मामले में ऐसा लग रहा है कोहली जैसे लग रहे हैं। लगातार दूसरे मैच में कप्तानी करते हुए वो टॉस हारे और इस बार फिर भारतीय टीम को पहले बल्लेबाजी करने आना पड़ा। लेकिन पिछली बार के उलट अब की बार ऋतुराज गायकवाड़ Ishan Kishan के साथ बढ़िया ओपनिंग पार्टनरशिप नहीं लगा पाए और पहले ओवर में सिर्फ एक रन बनाकर चलते बने। लेकिन Ishan Kishan ने दिखाया कि आईपीएल में उनकी नाकामयाबी सिर्फ एक फेज थी। अंबानी जी को जरूर बुरा लग रहा होगा कि उनका यह फेज मुंबई के लिए ही आया,
बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार।
लेकिन भारतीय क्रिकेट फैंस काफी खुश होंगे कि केएल राहुल और रोहित शर्मा के अलावा T20 में एक और शानदार ओपनर मिल रहा है। Ishan Kishan ने बेहतरीन बैटिंग करते हुए इक्कीस में चौंतीस बनाया। हालांकि नॉर्किया की एक तेज तीखी बाउंसर ने उनकी पारी समाप्त कर दी, लेकिन Shreyas Iyer के साथ दूसरे विकेट के लिए पैंतालीस की पार्टनरशिप ने इंडिया को स्थिर किया था। लेकिन पावर प्ले के बाद जिस तरह के शॉट्स पर इंडियन टीम ने अपने विकेट गंवाए हैं, समझ में नहीं आ रहा है कि ज्यादा खराब क्या है,
मैदान में मौजूद डीजे की प्लेलिस्ट या हमारे बल्लेबाजों का शॉट सिलेक्शन। नतीजा ये हुआ कि सौ तक पहुंचने से पहले हमारी आधी टीम पवेलियन पहुंच चुकी थी।
और ऊपर से दिक्कत यह थी कि अक्षर पटेल और कार्तिक के बल्ले पर गेंद ही नहीं आ रही थी। मेरे दोस्त ने व्हाट्सएप पर मैसेज करके कहा कि Dinesh Karthik इंडियन जर्सी में चलने वाले नहीं हैं और इससे अच्छा होता कि हमने संजू सैमसन को खिला लिया होता। एक वक्त पर मुझे भी ऐसा लग रहा था, लेकिन फेथ इन Dinesh Karthik तब रिस्टोर हुआ जब आखिरी दो ओवरों में Dinesh Karthik ने दो चौके और दो छक्के लगाकर Team India को एक मुश्किल पिच पर भी एक सौ अड़तालीस तक पहुंचा दिया।
ये करेक्ट लड़का है इस घर में।
वैसे Dinesh Karthik मेरी My11Circle ऐप में शामिल तो नहीं थे, इसलिए मेरी टीम एक करोड़ जीतने के आसपास नहीं पहुंच पाई, लेकिन किसी की भी टीम पहुंची होगी तो उसको बहुत बहुत बधाई हो भाई साहब। अगर आप भी अब तक इस पूरे एक्शन से वंचित हैं तो क्या कर रहे हो, फटाफट से डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पर लिंक दिया, उस पर क्लिक करके My11Circle ऐप को डाउनलोड करो।
इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के हर मैच में करोड़पति बनने का मौका मिल सकता है आपको, और बदले में आपको सिर्फ एक टीम बनानी है, उसमें मैं आपकी हेल्प कर देता हूं हर मैच से पहले।
इसलिए बोल रहा हूं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करके अगर My11Circle ऐप डाउनलोड करोगे तो ट्वेंटी परसेंट कैशबैक और पंद्रह सौ रुपए का वेलकम बोनस मिलेगा। जल्दी से डाउनलोड करो और करने के बाद कमेंट सेक्शन में पंड्या के स्टाइल में लिख देना कि मैं करके आया। खैर आगे बढ़ते हैं।
पिछले मैच में दो सौ से ज्यादा का स्कोर डिफेंड नहीं कर पाई Team India के पास डिफेंड करने के लिए इस बार डेढ़ सौ से भी कम रन थे। लेकिन पावर प्ले में जो गेंदबाजी भुवनेश्वर कुमार ने करी है, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में उसी को क्लास कहा गया है। कम स्कोर का पीछा करने होती साउथ अफ्रीकन टीम को पावर प्ले के अंदर तीन झटके मिले और तीनों देने वाले थे भुवनेश्वर कुमार। भुवनेश्वर ने अपनी गेंदबाजी से क्लियर कर दिया कि वर्ल्ड कप में भारतीय तेज गेंदबाजी यूनिट उनके बगैर तो बनाई नहीं जा सकती। भुवनेश्वर कुमार ने अपने पहले ओवर में हेनरिक्स को और उसके अगले ओवर में पिछले मैच में खतरनाक रहे प्रिटोरियस को और फिर अपने स्पेल के आखिरी ओवर में रसी बंदर दूसरे का इंपॉर्टेंट विकेट लिया।
उनके स्पेल की वजह से पावर प्ले में साउथ अफ्रीका सिर्फ 29 बना पाई थी, बल्कि 10 ओवर खत्म होने तक भी साउथ अफ्रीका का रन रेट 6 के पार नहीं जा पाया था। लेकिन पिछले मैच में भी दूसरी इनिंग में पहला हाफ हार जाने के बाद दूसरे हाफ में साउथ अफ्रीका ने वापसी करी थी।
दिल्ली के बाद कटक में भी साउथ अफ्रीका ने ऐसा ही किया। दूसरे हाफ के पहले ही ओवर यानी ग्यारहवें ओवर में ही साउथ अफ्रीका ने फीते टाइट करके रखे, चाहे अक्षर पटेल हो या हार्दिक पंड्या या फिर चहल, सबको तबीयत से मार लगाई। हालांकि चहल ने कप्तान Temba Bavuma का विकेट जरूर निकाला, लेकिन क्विंटन डिकॉक की जगह टीम में शामिल हुए
क्लासेन ने 46 गेंदों में इक्यासी की क्लासिक पारी खेली। इस मुश्किल पिच पर इस पारी की अहमियत का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हो
कि पारी के लगभग 60 परसेंट रन क्लासन ने अकेले बना दिए थे। इसके बाद वो भी आउट हुए और उसके बाद पार्नेल भी, लेकिन आईपीएल प्लेऑफ से अभी तक नॉट आउट चल रहे David Miller ने एक और नॉट आउट पारी खेली और साउथ अफ्रीका को सीरीज में दो जीरो की अहम बढ़त हासिल करा दी। कटक में अफ्रीका ने इंडिया को पटक दिया और चार विकेट से मैच जीत गया।
तीसरा वाला T20 खूबसूरत विशाखापट्टनम में खेला जाएगा और इस मैच का प्रीव्यू लेकर हम कल सुबह हाजिर हो जाएंगे। जी हाँ, बस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन जरूर दबाना, जिससे कि वीडियो जब रिलीज होगी तो आपको नोटिफिकेशन भी पहुंच जाएगा। साथ ही साथ आप भी पहुंच जाइए डिस्क्रिप्शन में, जहां पर My11Circle ऐप का लिंक दिया है,
उस पर क्लिक करके My11Circle ऐप को डाउनलोड करो, करोड़पति बनने का मौका पाओ, पंद्रह सौ रुपए ज्वाइनिंग बोनस भी मिलेगा
और ट्वेंटी परसेंट कैशबैक। क्या समझे? लेकिन याद रखना,
This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk.
बाकी कल मिलते हैं एक और कड़क वीडियो के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद।